नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। दोस्तों, मां लक्ष्मी तकदीर बदलने से पहले ये कुछ संकेत देती हैं जिसे समझना बहुत ही आसान और बहुत ही कठिन है। हर व्यक्ति के बस की बात नहीं है। जो समझ जाए वह आज राजा है और जो व्यक्ति न समझे आज वह भिखारी है, उनके स्थिति दयनीय है। तो दोस्तों, मां लक्ष्मी धन देने से पहले, तकदीर को बदलने से पहले कुछ संकेत देती हैं। इस संकेत को देवगणित बोला जाता है। देवगणित बहुत ही कठिन भाषा है, इसे समझना साधारण लोगों के बस की बात नहीं है। तो आपने मेरे वीडियो के टाइटल में देखे हैं कि रास्ते में अगर बेलपत्र मिल जाए, तुलसी पत्र मिल जाए, मौली धागे मिल जाए, गिरा हुआ पैसे मिल जाए तो इनके क्या करना चाहिए। दोस्तों, इसे ही देवगणित बोला जाता है। मां लक्ष्मी तकदीर बदलने से पहले इसी प्रकार से कुछ संकेत देती हैं और जो व्यक्ति भाई समझ जाए वह राजा जैसे हैं और जो व्यक्ति न समझे इसे प्राप्त करने के बाद भी आज भिखारी हैं। दोस्तों, रास्ते में अगर आपको सौभाग्य से बेलपत्र मिल जाए तो आपको क्या करना चाहिए? क्या इसे उठा लेना चाहिए? क्या इसे फेंक देना चाहिए? क्या इसे शिवलिंग पर जाकर के चढ़ाना चाहिए? फिर इसका क्या प्रयोग करना चाहिए जिसे हमारे तकदीर चमके? सारे जानकारी इस वीडियो में आप सभी दर्शकों को सीखने को मिलेंगे। दोस्तों, ये भगवान का आशीर्वाद होता है। अगर आपको सौभाग्य से बेलपत्र कहीं पर रास्ते में आप जा रहे हैं, गिरा हुआ आपको मिल जाए, या फिर तुलसी का पत्र मिल जाए, मौली के धागे मिल जाए, या फिर लाल कलर के कोई धागे मिल जाए, गिरा हुआ पैसे मिल जाए, तो ये भगवान का आशीर्वाद होता है। ये आपकी तकदीर को चमका करके रख सकता है, ये आपकी तकदीर को चमका सकता है। और ये सबको नहीं मिलता। जो भाग्यशाली इंसान होते हैं, जो किस्मत वाले लोग होते हैं, उन्हीं को मिल पाते हैं। ये सबके नसीब में नहीं होता, ये सबके भाग्य में नहीं होता। जो देवी देवताओं के सेवक होते हैं, जिन पर माता लक्ष्मी, भगवान विष्णु तथा भगवान भोलेनाथ की असीम कृपा होते हैं, ऐसे व्यक्ति को ही बेलपत्र, तुलसी पत्र, मौली धागे या गिरा हुआ पैसे मिलते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको भी आपके जीवन में कभी भी मिल चुके हैं या निकट भविष्य में मिलने वाले हैं तो इसे आपको क्या करना चाहिए? जिसे अब की तकदीर चमके। और ये सब भाग्यशाली व्यक्ति को मिलते, सबको नहीं मिल पाते। जिनके तकदीर में धनयोग लिखा होता है, जो व्यक्ति धर्म के मार्ग पर चलते हैं, ये फिर ऐसे व्यक्ति जिन पर लक्ष्मी बेवजह प्रसन्न हो जाती हैं, उन्हें अथाह धन देना चाहती हैं, उन्हें हर प्रकार के भौतिक सुख देना चाहती हैं, ऐसे व्यक्ति को ही ये मिल पाते हैं। तो अगर आपको भी अपने जीवन काल में कहीं भी, किसी भी समय में, या फिर जीवन काल में आगे आने वाले समय में कहीं पर, किसी भी स्थिति में, किसी भी समय में मिल जाए तो आपको क्या करना चाहिए जिसे आपके तकदीर चमके भाग्य बदले, इस वीडियो में बताते हैं। दोस्तों, इससे पहले सभी लोगों को गुजारिश करना चाहूंगा, जितने भी मेरे वीडियो को देख रहे हैं, आप व्यूअर्स नहीं बल्कि आप मेरे परिवार के हिस्से हैं। prachin gyan यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार हैं। मेरा एक ही उद्देश्य है, समाज में सही जानकारी बताना, ताकि लोगों का भला हो, जनहित एवं जन कल्याण करना हमारा उद्देश्य है। दोस्तों, अगर आपको सौभाग्य से बेलपत्र मिल जाए तो इसे कदापि लांघ करके आगे आपको नहीं बढ़ना है, चाहे वह बेलपत्र तीन पत्र वाले हो, चाहे खंडित बेलपत्र हो। ध्यान दीजिएगा, अगर आपको सौभाग्य से बेलपत्र मिल जाए तो समझ जाना उसी टाइम बाबा भोलेनाथ के आपके ऊपर साक्षात मेहरबानी है, कृपा है। और बेलपत्र को कदापि नहीं लांघना चाहिए, क्योंकि बेलपत्र में साक्षात भगवान शंकर का वास होता है। बेलपत्र में मां पार्वती का आशीर्वाद होता है। क्योंकि दोस्तों, स्कंद पुराण में कहे गए बेल बेल का वृक्ष माता पार्वती के पसीने से उत्पन्न हुआ है। इसके जड़ में ब्रह्म, इसके मध्य भाग में विष्णु तथा इसके संपूर्ण हिस्सों में भगवान आदि शिव बसते हैं। तो अगर आपको बेलपत्र मिले, आपके सामने में गिरे हो, तो इसे बिल्कुल ही लांग करके आगे नहीं बढ़ना है। ध्यान दीजिएगा, बहुत से लोग गलती करते हैं, क्योंकि आप बेलपत्र को नहीं लांग रहे बल्कि अपनी किस्मत को लांग रहे हैं। इसीलिए लोग निर्धन हो जाते हैं, गरीब के गरीब रह जाते हैं, तकदीर नहीं चमक चमक पाते, ज्यों का त्यों रह जाते हैं। तो अगर आपको सौभाग्य से बेलपत्र मिल जाए तो बेलपत्र को करना क्या है, इसे आपको सादे साफ पानी से धो लेना है। चाहे एक पत्र खंडित हो कोई बात नहीं, अब को जाना इसे धोना है सादे साफ पानी से। इसके बाद आपको बेलपत्र पर सफेद चंदन से कोई भी आपके मनोकामना हो वह मनोकामना लिखना है सफेद चंदन से। सफेद चंदन न मिल पाए तो आप जो है पीले चंदन का भी प्रयोग कर सकते हैं। और इस पर मनोकामना लिख करके बेलपत्र पर कोई भी एक मनोकामना लिखना है, ज़्यादा नहीं, और इसके बीच वाले पत्ते पे लिखना है और इसे जा करके भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर चढ़ा देना है। दोस्तों, चढ़ाने के बाद कुछ टाइम के बाद इसे आपको अपने नोटों के साथ में रखना है। जैसे आप जो पैसा रखते हैं पर्स में, धन पेटी में, या जिस भी चीज़ में आप पैसा रखते हैं, कारोबारी स्थान है, वहाँ पे इसे रख दीजिए। 101% आपके तकदीर चमक जाएँगे। आपको जो भी सफलता मिल रही है ना 100 परसेंट, वो सफलता हज़ार गुना ज़्यादा बढ़ करके आपको प्राप्त होगा। मैं जो जानकारी बता रहा हूँ, यह जानकारी कोई साधारण जानकारी नहीं है। इस प्रकार की जानकारी लाखों रुपए खर्च करेंगे, फिर भी कोई व्यक्ति नहीं बताने वाला। और सभी व्यक्ति को बेल का पत्र नहीं मिल पाती। मिले तो इसे लांघना नहीं है, बेल पत्र को लांग नहीं, बल्कि अपनी किस्मत को लांगते हैं। इसके बाद अधिकतर बहुत सारे लोगों को, हमारे भाई, हमारे सब्सक्राइबर चैनल में जुड़े हुए हैं, बहुत से लोगों को तुलसी के पत्र मिलते हैं। तो तुलसी के पत्र मिल जाए तो क्या करना चाहिए? तुलसी के पत्र को भी नहीं लांघना चाहिए, क्योंकि तुलसी माता लक्ष्मी के स्वरूप है और तुलसी के वृक्ष पर भगवान शालिग्राम बसते हैं। तो तुलसी के पत्र मिल जाए तो क्या करना चाहिए? तुलसी के पत्र को आपको धोना है। धोने के बाद गुड़ और चने के साथ में तुलसी के पत्र को भगवान हनुमान जी महाराज को चढ़ा देना है। शनिवार या फिर मंगलवार के दिन बिल्कुल ही आपके भाग्य चमक जाएँगे, क्योंकि हनुमान जी महाराज को अष्ट सिद्धि नवनिधि का दाता कहा जाता है। तत्काल आपकी जो मनोकामना हो वह मनोकामना पूर्ण होगा होगा आपको सभी प्रकार के भौतिक सुख की प्राप्ति होगा। कोई विशेष मनोकामना हो वह मनोकामना पूर्ण होगा। जीवन में कोई बाधा चल रही है तत्काल वह बाधा दूर होगा। इसके बाद दोस्तों, इस तुलसी के पत्र को भगवान के प्रसाद समझ करके आपको खा जाना है, दांत से चाबना नहीं, निगल जाना है, ऊपर से गिलास पानी पी जाना है। आपके जो भी जीवन में दोष हो वह दोष भी मिट जाएँगे। इसके बाद जानते हैं मौली धागा मिल जाए तो क्या करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को राह चलते मौली धागा मिल जाते हैं। तो मौली धागा मिल जाए या फिर कच्चा धागा मिल जाए तो इसे तुलसी के नीचे में आपको गाड़ देना है। तुलसी के जड़ के नीचे में जो मिट्टी होती है उसमें गाड़ देना है, तो इससे दोष समाप्त होते हैं, लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। इसके बाद गिरा हुआ पैसे जान लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कभी ना कभी आपको खुद प्राप्त हुआ होगा गिरा हुआ पैसे, तो क्या करें? क्या गिरा हुआ पैसे को रख ले या फिर गिरा हुआ पैसे को दान कर दे, क्या देवी देवताओं को चढ़ा दे?
तो दोस्तों, गिरा हुआ पैसे को अगर आपको सौभाग्य से प्राप्त हो जाए तो इसे गंगा जल में आपको धोना है, धूप दीप दिखाना है और इसे माता लक्ष्मी जी के चरण में ग्यारह बार आपको टच करा देना है, धूप दीप दिखा करके, माता लक्ष्मी के आशीर्वाद मान करके इसे लाल कलर के कपड़े या फिर लाल कलर की जो चुनरी होती है उसमें लपेट करके अपने धन स्थान पे रखना है। आप चाहे तो इसे पर्स में रख सकते हैं, लेकिन कोशिश करें आप अपने घर के धन स्थान में रखें। यकीनन मानिए आपके धन कभी खंगेगा नहीं, क्योंकि ये कोई साधारण पैसे नहीं है, चुंबक के जैसा धन को खींचने का काम करेंगे। जिस प्रकार चुंबक लोहे को आकर्षित करता उसी प्रकार ये धन लक्ष्मी को आकर्षित करेंगे। धन लक्ष्मी का यहां पे मतलब है नोटों को। तो माता लक्ष्मी धनवान बनने से पहले, धन देने से पहले कुछ इस प्रकार के लोगों को संकेत देती हैं, लेकिन लोग इसे समझ नहीं पाते क्योंकि इसे देवगणित बोला जाता है। इसे समझना बहुत ही कठिन होता है। लोगों को बेलपत्र मिलते से लांघ करके चले जाते हैं, तुलसी पत्र मिलते लांघ करके चले जाते हैं, गिरा हुआ पैसे मिलते हैं, गिरा हुआ पैसे को बस यूं ही पर्स में रख लेते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है। हमने जो तरीके बताए हैं इस तरीके को जब अपनाएंगे तब इसका आपको 101% रिजल्ट मिलेंगे। और जब भी आपको सौभाग्य से बेलपत्र तुलसी पत्र मिल जाए तो वीडियो में हमने जो तरीका बताया इस तरीका को जरूर फॉलो करें। गिरा हुआ पैसा मिल जाए तो ये तरीका को जरूर फॉलो करें, आपको 100% लाभ मिलेंगे। दिन दुगनी रात चौगुनी आपकी तरक्की होगा, सफलता आपकी कदम चूमेगी। तो इसी आशा के साथ दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना और इसे अपने दोस्तों यारों में शेयर करना ना भूलना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।